दोस्तों, बड़े सपनों की बड़ी उड़ान। हम लोग नदियों का सीरीज देख रहे थे, प्रायद्वीपीय नदियां भी देख लिए थे। प्रायद्वीपीय नदियों को हम लोग दो भाग में डिवाइडिंग कर दिए थे और उसमें हम लोग इससे पहले का हम लिंक आप लोग को मोबाइल में दे दिए हैं कि अरब सागर में गिरने वाली नदियां, अरब सागर में गिरने वाली नदियां। आज उसी सीरीज को हम लोग आगे बढ़ाते हुए आगे चलते हैं और यह देखने का प्रयास कर रहे हैं कहाँ, तो बंगाल की खाड़ी तो नदियां गिरती है। आज हम लोग इधर देखेंगे, इधर की नदियां को हम लोग देख चुके थे। अब ये हमारा हो गया बंगाल की खाड़ी। जितनी भी नदियां होगी वो प्रायद्वीपीय नदियों में, अब हमारा जो सीरीज है वो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां। तो सबसे पहले क्वेश्चन का ट्रेंड देख लिया जाए कि क्वेश्चन जो पूछने की प्रवृत्ति है उस क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। नंबर 1, आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक नंबर 1 में इनका उद्गम कहाँ है, उद्गम कहाँ है। दूसरा नंबर का जो क्वेश्चन टाइपिंग है, स्टाइल है, वो पूछा जाता है कि ये नदियां, नदियों के किनारे शहर, राज्य, और यदि प्राकृतिक सीमा बनाती है, प्राकृतिक सीमा बनाती है तो वो खास बात है। उसके बाद तीसरे लेवल का जो प्रश्न पूछता है वो आपसे प्रश्न पूछेगा कि इसका क्रम, नदियों का क्रम। और चौथे नंबर में जो प्रश्न पूछेगा कुछ खास बातें उस नदियों के बारे में, कुछ खास बातें। इस चार तरीके के प्रश्न बनते हैं आपसे पूछने की प्रवृत्ति। और UPSC BPSC में इस लेवल के ऊपर कोई भी प्रश्न आपसे बाहर नहीं जाएगा। तो प्रश्न जो होगा वो लास्ट क्रम वाला जो होगा, उत्तर से दक्षिण चलते हैं या दक्षिण से उत्तर चलते हैं। तो इस तरीके से जब हम लोग प्रश्न देखते हैं लेकर के साउथ तक चलेगा, जो नॉर्थ से लेकर के साउथ तक चलेगा, या इस तरीके से आपसे क्रमबद्ध प्रश्न हो गया, या तो नॉर्थ से साउथ या तो साउथ से नॉर्थ। तो सबसे पहले दिमाग में सेट रखेंगे, सबसे पहला नदी कौन है, स्वर्णरेखा, उसके बाद बेतरणी, उसके बाद ब्राह्मी, उसके बाद महानदी, उसके बाद गोदावरी, उसके बाद कृष्णा, उसके बाद पेन्नैयार, उसके बाद कावेरी, उसके बाद vagei. इतनी सारी नदियां हैं। इन नदियों को हम लोग देखेंगे कि बंगाल की खाड़ी में स्वतंत्र रूप से जो गिरती है। इनसे पहले हम लोग सिंधु तंत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र तंत्र और उनके साथ ही साथ प्रायद्वीपीय नदियों में अरब सागर में गिरने वाली नदियों को हम लोग देख चुके हैं। अब हम लोग का तारमा बढ़ता है किधर, तो बंगाल की खाड़ी की ओर। तो बंगाल की खाड़ी में हम लोग देखते हैं सबसे पहले स्वर्णरेखा नदी। याद रखेंगे, ये यहाँ जाएंगे आप, यहाँ पे तो आपको मिलेगा रांची का पठार, यहां मिलेगा आपको रांची का पठार, रांची का पठार, या इसी को हम लोग बोलते हैं छोटा नागपुर का पठार। छोटा नागपुर से एक नदी निकलती है और उस नदी का नाम है स्वर्णरेखा नदी। क्लियर है, दिमाग में सेट हो गया। ये झारखंड होते हुए उड़ीसा होते हुए, झारखंड और उड़ीसा की ये सीमा भी बनाती है। ये जाकर के यहाँ बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। याद रखेंगे, इसी स्वर्णरेखा नदी के किनारे है आपको रांची शहर। इसी स्वर्णरेखा के किनारे है आपको रांची शहर। स्वर्णरेखा की एक सहायक नदी है खरकई नदी। कौन सी नदी? खरकई नदी। और जहां दोनों मिलती है वहीं पे बनाया गया है खरकई डैम। क्या चीज? खरकई डैम। और इसी दोनों के संगम पर है बसा हुआ जमशेदपुर शहर। जमशेदपुर शहर, ब्रैकेट में आप जिसको टाटा बोल सकते हैं, ठीक है, जमशेदपुर शहर। तो दिमाग में सेट हो गया। रांची के पठार या छोटा नागपुर के पठार से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम क्या है? स्वर्णरेखा नदी, जो झारखंड होते हुए उड़ीसा होते हुए कहां जाकर के गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। झारखंड और उड़ीसा के बीच में यह प्राकृतिक सीमा भी बनाती है। क्लियर है, दिमाग में सेट हो गया। उसके बाद इसी स्वर्णरेखा नदी के किनारे है आपको रांची शहर, जो झारखंड की राजधानी है। वहीं इसकी एक सहायक नदी है खरकई, जहां मिलती है, उन्हीं के दोनों के संगम पे बसा हुआ शहर है जमशेदपुर शहर। टाटा स्वतंत्र भारत नहीं, मतलब भारतीय द्वारा स्थापित पहली उद्योग टाटा, ठीक है, 1906 में जो स्टार्ट हुआ था, तो वो भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। चलिए, दिमाग में सेट हो गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग देखते हैं इसके बारे में। देखिए, स्वर्णरेखा नदी, यह नदी रांची के पठार से निकलती है। यह पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के बीच सीमा रेखा बनाती है और यह बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। कोई दिक्कत है? चलिए अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट नदी, उस नदी का नाम है, लीजिए, बेतरनी नदी। ठीक है, कौन सी नदी? बेतरनी नदी। देखिए थोड़ा सा मैप में इधर उधर हो सकता है, तो आप यहाँ पे बेतरनी नदी, ठीक है, बेतरनी नदी कहाँ से निकलता है? यह भी उड़ीसा के क्योझोर से निकलता है। उड़ीसा के कहाँ से? क्योझोर क्षेत्र से। और यह उड़ीसा में स्वतंत्र रूप से निकलती है और उड़ीसा में ही जाकर के बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इतना दिमाग में सेट रखेंगे। अब देखिए आपको, ठीक है, देखिए यह उड़ीसा जिले से निकलती है, इसका प्रवाह क्षेत्र उड़ीसा और झारखंड राज्य है। यह बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इसके बारे में आप लोग दिमाग में सेट रखेंगे। चलिए नेक्स्ट नदी है ब्राह्मी नदी। ब्राह्मी नदी भी यहीं से आपको निकलती है, ठीक है। ब्राह्मी नदी भी यहीं से निकलती है और ये ब्राह्मी नदी उड़ीसा में ही जाकर के बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। तो दिमाग में सेट करेंगे कि उड़ीसा से मतलब रांची के पठार से और उसके बाद क्योझोर के पठार से, और क्योझोर के पठार से ही एक और नदी हो गई ब्राह्मी नदी। इसी ब्राह्मी नदी के किनारे अवस्थित है आपको एक शहर और वहां पे स्टील सिटी है। वहां पे क्या है? स्टील सिटी है। याद कीजिए कौन सा शहर है? भारत में 4 जगह स्टील सिटी है, ठीक है। कहाँ कहाँ? तो याद करेंगे आप लोग, दुर्गापुर, भिलाई, बोकारो और उड़ीसा का एक जगह है, उस उड़ीसा का आपको नाम खोजना है। हमने आपको क्लू दिया, आप यह बताएंगे कि एक स्टील सिटी जो कि ब्राह्मी नदी के किनारे है, उस स्टील सिटी का नाम क्या है। कोई दिक्कत नहीं? चलिए नेक्स्ट अब आते हैं ब्राह्मी नदी। ब्राह्मी नदी को याद रखेंगे, यहां से रायपुर का पठार है। यहां क्या है? रायपुर का पठार है या मैकाल पर्वत श्रेणी है। यहां से एक नदी निकलती है जो छत्तीसगढ़ होते हुए उड़ीसा होते हुए यह जाकर के कहां गिर जाती है? तो बंगाल की खाड़ी में। यह कहां जाकर के गिर जाती है? तो बंगाल की खाड़ी में। और यह इसी नदी पे है हीराकुंड बांध। इसी नदी पे है क्या चीज? हीराकुंड बांध, ठीक है। ये दिमाग में सेट करेंगे कि हीराकुंड बांध किस नदी पे है? तो महानदी पे है। महानदी कहां से निकलती है? तो याद कीजिए हमने आपको बताया था अमरकंटक का क्षेत्र, अमरकंटक के पठार से 3 नदियां निकलती है, एक जो उत्तर की ओर जाती है, एक जो दक्षिण की ओर, एक जो पश्चिम की ओर। ये आपका सोन हो गया, ये आपका नर्मदा हो गया और ये आपका महानदी हो गया। याद आया कि नहीं? तो मेरे ख्याल से याद आ गया होगा। चलिए तो क्लियर दिमाग में सेट हो गया कहां से निकली मैकाल, रायपुर के पठार या अमरकंटक के क्षेत्र से ये नदी निकलती है और उड़ीसा होते हुए कहां जाकर के गिर जाता है? बंगाल की खाड़ी में। याद रखेंगे इसी महानदी के किनारे एक और चीज है, वह चीज है चांदीपुर, चांदीपुर ये यहाँ क्या है आपको इसरो का प्रक्षेपण केंद्र है। भारत में दो जगह, एक उड़ीसा से प्रक्षेपण होता है और दूसरा आंध्र प्रदेश से। क्लियर है, दिमाग में सेट हो गया। Chandipur ISRO, Indian Space Research Organisation का जो प्रक्षेपण होता है, PSLV हो या GSLV हो, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, लेकिन दिमाग में सेट करेंगे कि हम उसके बारे में बताएंगे फिर कि यहीं से क्यों होता है। पूरे विश्व में चलेंगे तो नासा अपना प्रक्षेपण केंद्र बनाया है फ्रेंच गुयाना, वहीं भारत जो है अपना प्रक्षेपण केंद्र बनाया है श्रीहरिकोटा और चांदीपुर। हम इसके बारे में आगे हम क्लास लेंगे। चलिए नेक्स्ट, अब आ जाते हैं गोदावरी नदी। कौन सी नदी? गोदावरी नदी। अब उस गोदावरी नदी को हम लोग चलने से पहले बोल रहे हैं ब्राह्मणी नदी, वो दो नदी मिलने से हुई है, कोयल और शंख नदी। ये भी याद रखेंगे, कोयल और शंख नदियों के धाराओं से मिलने से हुई है। वही महानदी, महानदी का उद्गम मैकाल पर्वत की सिहाना पहाड़ी, धमतरी जिला छत्तीसगढ़ से होता है, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रायपुर का पठार। और इसका प्रभाव छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य में है। और इसी पे आपको क्या है, आपको हीराकुंड बांध याद रखेंगे, हीराकुंड बांध। क्लियर है? चलिए यहां तक दिमाग में सेट हो गया होगा महानदी तक। अब चलते हैं हम लोग गोदावरी नदी। अब हम लोग देखते हैं गोदावरी नदी। रखेंगे, यहाँ नासिक शहर है, नासिक के किनारे ही है आपका, मतलब गोदावरी नदी के किनारे ही है नासिक शहर। और यही नासिक से एक नदी निकलती है और उस नदी का नाम है क्या नदी? तो गोदावरी नदी। देखिए गोदावरी नदी यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। गोदावरी नदी का उद्गम नासिक जिले के त्रंबक पहाड़ी से होता है। यहाँ पे आपको क्या है, त्रंबक पहाड़ी। गोदावरी को दक्षिण गंगा या वृद्ध गंगा भी कहते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, दक्षिण गंगा या वृद्ध गंगा भी कहते हैं। इनके साथ ही यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। यदि आपसे पूछेगा कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो गोदावरी नदी। गोदावरी नदी का उद्गम जो है वो आप देख लिए, मतलब कहाँ, नासिक के त्रंबक जिला पहाड़ी से, त्रंबक पहाड़ी से। गोदावरी की चार्ट से देखेंगे, इसकी सहायक नदी को हम लोग एक अलग चार्ट से देखेंगे। बस अभी आपके दिमाग में सेट होना चाहिए, त्रंबक के क्षेत्र से नासिक, त्रंबक पहाड़ी, नासिक के क्षेत्र से एक नदी निकलती है, वह नदी का नाम क्या है, तो क्या नाम है, गोदावरी नदी। ठीक है, अब चलते हैं कृष्णा नदी। अब कौन सी नदी है, कृष्णा। यहां याद रखिएगा, यहां याद रखिएगा महाबलेश्वर, महाबलेश्वर आपको याद होगा, इधर हम लोग सह्याद्री का पर्वत बताए थे, और सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी, सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी महाबलेश्वर, ठीक है। और यहां से आप दूसरी ऊंची चोटी महाबलेश्वर है, ठीक है। और यहां से आपको एक नदी निकलती है और उस नदी का नाम है क्या, तो क्या नाम है? कृष्णा नदी। क्या नाम है? कृष्णा नदी, ठीक है। इसकी भी सहायक नदी को हम लोग देखेंगे। बस याद रखेंगे महाराष्ट्र होते हुए छत्तीसगढ़, सॉरी महाराष्ट्र होते हुए तेलंगाना होते हुए आंध्र प्रदेश होते हुए ये जाकर के आंध्र प्रदेश में जाकर के गिर जाती है, जहां ये गोदावरी और कृष्णा का डेल्टा वाला क्षेत्र हुआ। ये नदी क्या बनाती है? डेल्टा बनाती है। ये दिमाग में सेट रखेंगे, क्लियर है, कोई दिक्कत? उसके बाद हम लोग कृष्णा को देखने के बाद कृष्णा नदी का उद्गम महाबलेश्वर से होता है। यह प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। यह प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, दिमाग में सेट रखेंगे। कोई दिक्कत यहां तक? मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी। इसकी सहायक नदी को हम लोग अलग चार्ट से देखेंगे, चार बड़ी नदियों को हम लोग अलग से देखेंगे। चलिए फिर हम लोग चलते हैं कृष्णा के बाद एक नदी है, उस नदी का नाम है पेन्नैयार नदी, ठीक है। कौन सी नदी? पेन्नैयार नदी। और इस पेन्नैयार को याद रखेंगे, ठीक है, इस तरीके से पेन्नैयार, ये कर्नाटक के क्षेत्र से निकलती है, ये कर्नाटक के क्षेत्र से नदी निकलती है, कर्नाटक के क्षेत्र से। और ये नदी जो है मतलब यहाँ तमिलनाडु में जाकर के गिर जाती है। अब आते हैं एक नदी, और उस नदी का नाम है कावेरी नदी। कावेरी नदी ये पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है, पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है, जो कर्नाटक होते हुए, केरल को छूते हुए, तमिलनाडु होते हुए ये कहाँ जाकर के गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में। कर्नाटक जल विवाद है जो कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और पुडुचेरी के बीच में कर्नाटक जल विवाद हो रहा है। और इसमें निर्णय भी आया है कि अब जो है जल विवाद जो है वो फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है। इस पे भी चर्चा हम लोग करेंगे। और लास्ट नदी देखते हैं, उस नदी का नाम है vagei नदी। ये केरल के क्षेत्र से निकलती है और यह जो है आपको एकमात्र नदी है vagei, जो बंगाल की खाड़ी में ना गिर करके, की खाड़ी में ना गिर करके कहाँ गिरती है? तो ये हिंद महासागर में गिरती है। कहाँ गिरती है? हिंद महासागर में, हिंद महासागर में। और याद रखेंगे इसी के किनारे है आपको एक शहर, मदुरई शहर, मदुरई शहर। और यह भी याद रखेंगे इसी मदुरई के किनारे है आपको मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी मंदिर। और ये मीनाक्षी मंदिर को याद रखेंगे, यहाँ नटराज की पूजा होती है, नटराज की पूजा होती है। इतना दिमाग में आपको सेट रखना होगा। इस तरीके से आपका बंगाल की खाड़ी के क्षेत्र में जो नदियां गिरती है उस नदी का अध्ययन हो गया। अब थोड़ा सा हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। रिकॉल अर्कावती, ये सभी इसकी सहायक नदी को एक अलग चार्ट बनाएंगे, जो चार बड़ी नदियां हैं, ठीक है। उसके बाद vagei नदी, vagei नदी तो आपको अभी हमने बताया ही है कि यह तमिलनाडु के वर्षात पहाड़ी से निकलती है एवं पाक की खाड़ी में अपना ये जल गिराती है। मतलब एकमात्र नदी है जो कहाँ जाकर के गिरती है? हिंद महासागर में। तो अब हम लोग जो देखते हैं नदी का क्रम में आपको एक बार रिकॉल कर देते हैं। चलिए इधर देखते हैं स्वर्णरेखा नदी। स्वर्णरेखा नदी को इनका उद्गम कहाँ? रांची के पठार से होता है या छोटा नागपुर का पठार से होता है, जो झारखंड होते हुए उड़ीसा होते हुए कहाँ जाकर के गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। तो वही बैतरणी नदी है जो कहाँ से निकलती है? तो आप याद करिए ये भी जो है आपको उड़ीसा के क्योंझोर क्षेत्र से निकलती है और उड़ीसा होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। तो वही ब्राह्मी नदी है और बाराहमी नदी भी जो है क्योंझोर के आसपास से ही नदी निकलती है और ये उड़ीसा में जाकर के गिरती है। महानदी नदी जो है यह मेकाल पर्वत या रायपुर का पहाड़ या अमरकंटक के क्षेत्र, यहाँ से नदी निकलती है जो छत्तीसगढ़ होते हुए उड़ीसा होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। तो वही गोदावरी नदी है जो आपको कहाँ? नासिक के त्र्यंबक क्षेत्र से नदी निकलती है, जो नासिक महाराष्ट्र होते हुए ये जाकर के आंध्र प्रदेश में जाकर के गिर जाती है। तो वही कृष्णा नदी है जो आपको कहाँ से निकलती है? कृष्णा नदी तो महाबलेश्वर के क्षेत्र से। कहाँ से? महाबलेश्वर के क्षेत्र से। सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कलसुबाई, दूसरी सबसे ऊंची चोटी है महाबलेश्वर। यहाँ से कृष्णा नदी निकलती है और कृष्णा और ये दोनों का संगम होता है, यहीं पे है श्री हरिकोटा। चलिए पन्नैयार नदी जो है आपको अभी हमने बताया कि ये पन्नैयार क्षेत्र जो है ये कर्नाटक के क्षेत्र से नदी निकलती है और जाकर के आपको बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो वही कावेरी नदी पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है, तो ये जो है कर्नाटक होते हुए, केरल होते हुए, तमिलनाडु होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। ये एकमात्र नदी है जहां आपको वर्ष भर पानी मिलता है। क्यों पानी मिलता है? इसलिए कि यहाँ दक्षिणी पश्चिमी मानसून एवं दक्षिणी पूर्वी मानसून दोनों से आपको वर्षा जलग्रहण प्राप्त होता है। तो वहीं vagei नदी एकमात्र नदी है भारत की जो हिंद महासागर में जाकर के गिरती है। और ये कहां से, तो देख लीजिए यहाँ पे आपको अभी हमने दिखाया कि केरल के क्षेत्र से निकलता है, vagei नदी के किनारे ही है, याद रखिएगा मदुरई शहर। मदुरई में है मीनाक्षी मंदिर, और मीनाक्षी मंदिर में ही क्या पूजा होता है? नटराज की पूजा होती है। ये आपका नदियों का सिलसिला हो गया। अब इस नदियों में हम लोग देखते हैं चार बड़ी नदियां हैं जिस देखेंगे। ये देखिए आपका एक नंबर में हो गया महानदी, महानदी, तो वहीं दूसरी हो गई गोदावरी, तीसरी हो गई कृष्णा, तो चौथा हो गया आपको कावेरी, कावेरी। ये चार नदियां हैं, इसकी हम लोग सहायक नदी देखते हैं, ठीक है, इसकी सहायक नदी हम लोग देखते हैं। चलिए महानदी में याद अभी हम लोग तो रिकॉल कर दिए महानदी, महानदी चलेंगे हम लोग इस तरीके से। महानदी का याद रखेंगे एक सहायक नदी है हंसदो। क्या है? हंसदो। और महानदी पे ही हमने बताया कि आपको इसकी मतलब महानदी पर ही है एक बांध, उस बांध का क्या नाम है? हीराकुंड बांध। और इसकी एक सहायक नदी है तेल। ये छोटी छोटी नदियां हैं, याद रखेंगे। और दूसरी है भांड, भांड। तो हंसदो, तेल और भांड इसकी सहायक नदी हो गई। किसकी? तो महानदी की। तो वही दक्षिण भारत की बड़ी नदियों में गोदावरी नदी कहां से? नासिक के क्षेत्र से नदी निकला। और इसकी सहायक नदियां हम लोग देखते हैं तो इसकी सहायक नदी में आते हैं क्या? पूर्णा, फिर बेनगंगा, फिर पेनगंगा, पेनगंगा, ठीक है। इंद्रावती रिजर्व है ना, छत्तीसगढ़, इंद्रावती, ठीक है, ये इसकी सहायक नदी हो गई। और सांवरी, सांवरी, ये याद रखेंगे, ये UPSC आपको ज्यादा प्रश्न पूछेगा। उसके बाद इसके निचले हिस्से से हम लोग आते हैं मंजरा नदी। कौन सी नदी? मंजरा नदी। यही मंजरा नदी पे जहां मिली है वही बनाया गया है निजाम सागर। कौन सा सागर? निजाम सागर। इसकी सहायक नदी कौन हो गई? पूर्णा, पेनगंगा, वेनगंगा, इंद्रावती, सामरी, और नीचे से कौन सी नदी? मंजरा। तो ये आपका हो गया कौन सा? गोदावरी का। अब आते हैं हम लोग दक्षिण भारत की तीसरी बड़ी नदी, दूसरी सबसे बड़ी नदी है वो है कृष्णा। कौन सी? कृष्णा। और कृष्णा हम लोग बताए कि ये कहां से निकलती है? तो महाबलेश्वर से। और इसकी सहायक नदी कौन सी है? इसकी सहायक नदी कौन सी? तो भीमा, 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 भीमा। उसके बाद आ जाइए मूसी, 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 मूसी। उसके बाद मूसी के किनारे ही है आपको, मूसी नहर के किनारे ही है हैदराबाद शहर, हैदराबाद शहर, हैदराबाद शहर, ठीक है। और यहीं पे है जिब्राल्टर बांध, जिब्राल्टर बांध, ठीक है। कोई दिक्कत है यहां तक? यहीं पे है आपको हुसैन सागर, हुसैन सागर। चलिए नीचे तरफ से हम लोग इसकी सहायक नदी देखते हैं, कोयन, घाट प्रभा, घाट प्रभा, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं गोकक, कौन सी नदी? गोकक, गोकक। क्लियर है? यहां तक दिक्कत है? हाँ नहीं। चलिए अब यहां पे आते हैं कावेरी नदी। ये आपका हो गया कावेरी, पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी श्रेणी, कहां से? ब्रह्मगिरी श्रेणी। और यहां से इसकी सहायक नदी दिमाग में सेट रखेंगे। कावेरी का आ गया हेरागी, हेमवती, हेमवती, उसके बाद अर्कावती। तो वहीं निचले हिस्से से लक्ष्मण तीर्थ, भवानी, भवानी, और एक आ जाइए अमरावती, अमरावती, अमरावती नदी भी है और अभी आंध्र प्रदेश की प्रस्तावित राजधानी अमरावती है, ठीक है। हैदराबाद अब तेलंगाना में चला जाएगा और अमरावती स्वतंत्र रूप से बनेगा। इतनी सहायक नदी हैं जो बंगाल की खाड़ी में तो सभी नदियां गिरती है, लेकिन ये सभी जो है चार बड़ी नदियां हैं उनकी सहायक नदियां थी। इसको आप लोग फेयर कॉपी में बनाएंगे और आपका जो है इस तरीके से बंगाल की खाड़ी में जितनी भी नदियां थी उन सभी नदियों का हम लोगों ने अध्ययन कर लिया। अब ये चार बड़ी नदियों को आप लोग दिमाग में सेट जरूर रखेंगे, नदियों का क्रम आप लोग सेट जरूर रखेंगे। इस तरीके से नदियों का फाइल बनाइए। इस तरीके से आपकी जो नदियों की सीरीज थी, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था, इनके साथ ही आज नदियों का सीरीज भी समाप्त होता है। अब आगे जो हम लोग देखेंगे वो देखेंगे एक नए टॉपिक के साथ।